दो दिन पहले नीतीश कुमार की खुशी देख करके ये बातें कही जाने लगी थी कि अब सब कुछ ठीक हो गया है जनता दल यूनाइटेड में और कहीं ना कहीं अशोक चौधरी ने जिस तरह से एक बड़ी रैली का आयोजन करके उसके सफलता को लेकर के नीतीश कुमार की खुशी को देख करके और पार्टी के नेताओं का उस मंच पे मौजूद होना इस बात की तरफ इशारा कर रहा था कि JDU के भीतर सब कुछ ठीक हो गया है और अशोक अशोक चौधरी ने सब कुछ ठीक कर दिया है। लेकिन इसके साथ साथ कई ऐसी बातें चल रही थी। हमने आपको खबरों में बताया था कि इस कार्यक्रम के आयोजन में भले ही अशोक चौधरी ने बहुत ज़्यादा मेहनत किया हो, पूरे Bihar घूम करके लोगों को इस संसद में शामिल होने के लिए कहा हो, दलितों को एकजुट करने की कोशिश की हो, लेकिन इसके साथ साथ अशोक चौधरी के दुश्मनों की संख्या भी बढ़नी लाजमी है। एक तरफ जहां ये चर्चाएं हैं कि इस कार्यक्रम में अशोक चौधरी ने अपनी एरोगेंसी के चलते बहुत लोगों को बुलाया तक नहीं था, तो वहीं दूसरी तरफ ये भी चर्चा चल रही है कि खुद नीतीश कुमार की पहल पर ललन सिंह को इस कार्यक्रम का हिस्सा बनाया गया है। ललन सिंह को लेकर के बार बार नीतीश कुमार ये कह रहे थे कि आखिर ललन सिंह नहीं होंगे तो इसका मैसेज सही नहीं जाएगा और तब जाकर के ललन सिंह का तस्वीर आपने देखा होगा अखबारों में छपा था। खैर, ये तो विवाद अलग है, लेकिन इससे भी बड़ा विवाद एक देखने को मिल रहा है कि दलितों के बड़े नेता के रूप में जिस तरह से अशोक चौधरी खुद को प्रमोट कर रहे थे, प्रोजेक्ट कर रहे थे, उनके पीछे एक बड़ी लॉबी लगी हुई थी। उसके बाद एक ऑडियो वायरल हो गया है। उस ऑडियो वायरल के बाद कहा यह जा रहा है कि JDU के भीतर सब कुछ ठीक होते होते रह गया और अब उससे भी बड़ा बवाल हो गया है, क्योंकि एक दलित नेता ने ही अशोक चौधरी को लेकर के जो बातें कही है। हमने आपको खबरें दिखाई थी, बहुत सारी तस्वीरें आपके सामने थी, बहुत सारे वीडियो फुटेज थे कि जिस तरह से लोगों को इस रैली में या कहा जाए तो संसद में जुटाया गया था। भीम संसद में आने वालों में सिर्फ दलित ही नहीं थे बल्कि सभी जातियों के लोग थे और ख़ास करके इस रैली में आने वाले अपने अपने डिमांड, अपनी अपनी जो तकलीफ़ें थी उसे लेकर के पहुंचे थे नीतीश कुमार के सामने फरियाद करने के लिए। उन्हें यह बताया भी गया था कि आप पटना चलेंगे तो मुख्यमंत्री से आपकी बातचीत कराई जाएगी और मुख्यमंत्री से आप जब अपनी बात रखेंगे तो वो मंच से ही घोषणा <clears throat> कर सकते हैं। इन सारी बातों को लेकर के जनता दल यूनाइटेड के साथ साथ उसकी सरकार के भीतर भी कई तरह के खेल चल रहे हैं। आपको बता दें कि रोज़ कोई ना नई नई बातें सामने आती है, लेकिन एक मंत्री का ऑडियो वायरल होने के बाद बहुत कुछ नज़र आ रहा है। अपने समर्थकों को मंत्री जी कह रहे हैं कि दूसरे मंत्री का पुतला जलाओ, उसके खिलाफ लिखो, नारा लगाओ। और ये ऑडियो कहा तो ये जा रहा है कि रत्नेश सदा का है, लेकिन इस ऑडियो की हम पुष्टि नहीं करते हैं। लेकिन इसके बावजूद भी जिस तरह की बातें और चर्चाएं चल रही हैं, ये तो एक ऑडियो की बात है, भीतर खाने में जो बातें चल रही है अशोक चौधरी के विरुद्ध, जो एक माहौल तैयार होना शुरू हो गया है। जैसा कि आप पहले से भी जानते हैं कि JDU के भीतर अक्सर ऐसा होता रहा है। रत्नेश सदा जिस तरह से जीतन राम मांझी के आउट होने के बाद उन्हें मंत्री बनाया गया था और रत्नेश सदा को लेकर के जिस तरह से उन, उनकी बेइज्जती को लेकर के जीतन राम मांझी ने भी एक सोशल मीडिया पे अपनी बात रखी थी। इन सारी बातों को लेकर के अब जबकि रत्नेश सदा का ये ऑडियो वायरल हो रहा है, जिसमें तथाकथित रूप से कहा जा रहा है कि अशोक चौधरी का पुतला जला, उनके खिलाफ लिखो, उनके खिलाफ नारा लगाओ, उनके खिलाफ विद्रोह करो, जिससे कि अशोक चौधरी का पुतला जलाने और इस तरह की बातें करने से श्रेय जो है वो इस कार्यक्रम का पूरी तरह से अशोक चौधरी के माथे चला गया और कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी इसका सारा श्रेय अशोक चौधरी को ही मंच से दे दिया। 26 नवंबर को पटना में दलित संसद को आयोजित किया गया, भीम संसद को आयोजित किया था और इसमें बड़ी संख्या में दलितों को जुटाया गया था। कार्यक्रम वास्तव में सफल रहा, लेकिन ये बातें हम शुरू से बता रहे हैं कि इसका श्रेय लेने का एक बार फिर से होड़ लगेगा और ये JDU के भीतर शुरू हो गया। अगर ऑडियो की पुष्टि नहीं भी होती है, इसके बावजूद भी जो जनता दल यूनाइटेड के भीतर का माहौल है वो कहीं ना कहीं कई दलित नेताओं से हमारी भी बातचीत हुई जो इस कार्यक्रम को लेकर के और नीतीश कुमार को के द्वारा अशोक चौधरी को इसका पूरा का पूरा श्रेय देने को लेकर के भी काफ़ी नाराज़गी है। इसका सीधा सा मतलब है कि JDU में थमा हुआ या थमता हुआ जो नज़र आ रहा था विवाद, वो फिर एक बार और ज़्यादा मुखर होकर के सामने आ गया है। अब इसके बाद नीतीश कुमार कैसे इसे टैकल करेंगे, ये भी एक बड़ी बात है। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।